नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। यूपी पुलिस जेल वार्डन, घुड़सवार और फायरमैन का जो आपका यहाँ पर जो वैकेंसी थी उसकी यहाँ पर जो दोस्तों परीक्षा तिथि कहें तो exam date, एडमिट कार्ड और यहाँ पर जो है परीक्षा केंद्र के बारे में नोटिस निकल चुका है और आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों ये देखिए, उत्तर प्रदेश आ, सरकार, उत्तर प्रदेश जो पुलिस भर्ती और पदोन्नति बोर्ड है उसके द्वारा ये आपका है। और ये जो विज्ञप्ति निकली है दोस्तों, ये आपकी जो पुरुष और महिला के लिए जो जेल वार्डन के पदों पर जो भर्ती थी 2016 वाली, ठीक है, तो ये है। और ये जो आपका नोटिफिकेशन निकल चुका है वो 12 नवंबर 2020 को निकला है। और इसमें क्या इंपॉर्टेंट है वो सिर्फ यहाँ पर बात कर लेते हैं। जिन भी लोगों ने ये फॉर्म भरा था, ठीक है, तो उनका जो एग्ज़ाम होना है, तो जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है, याद रखिएगा एग्ज़ाम जो है ऑफलाइन है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, लिखित परीक्षा है। और ये किस दिन होने वाला है आपका, 19 एवं जो है 20 बारह 2020, यानी कि दोस्तों यहाँ पर जो है दो दिन एग्जाम होने वाला है, 19 को और 20 को, ठीक है, आपका इसी दिसंबर में होने वाला एग्जाम और दो पालियों में एग्जाम होगा। उत्तर प्रदेश के याद रखिएगा 10 जनपद है, इस, इसी इसी में एग्जाम होगा, ठीक है। अदर जो है किसी जनपद में जो है एग्जाम नहीं हो रहा है, ठीक है। बड़े बड़े ये शहर हैं, जैसे कि आपका आगरा में आपका सेंटर जा सकता है, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, गोरखपुर, बरेली, मेरठ, गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद। ये है जो टोटल है, ये आपके जो है यही 10 जनपद है, इसी में आपका सेंटर बनाया गया है। एग्जाम आपका होगा ऑफलाइन एग्जाम है और 19 और 20 दिसंबर को आपको होना है दो पालियों में, ठीक है, सुबह शाम आपका एग्जाम होगा। और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कुछ और इंपॉर्टेंट, टोटल मिला के जो केंद्र है वो आपका 401 ही परीक्षा केंद्र है, ठीक है। काफ़ी जो इन लोगों को अच्छा लगा होगा या फिर जो रोड के निकट होगा या जैसे भी सब चीज़ देखा होगा या फिर कोरोना चल रहा है उसके मुताबिक, उसके हिसाब से इन्होंने 401 परीक्षा केंद्र जो है इन्होंने बोर्ड ने तय किया है, उस पर निर्णय लिया है, यही इसी पे आपका एग्जाम होगा। उतने ज़्यादा बच्चे नहीं है, लेकिन यहाँ पर देखेंगे तो देखिए अगर आप जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर एच टी टी पी वाला जो आपका U P P B P B dot G O V dot in है, इस पर जाके आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अभी ये एडमिट कार्ड नहीं मिल रहा है, कुछ दिन बाद ये उपलब्ध शीघ्र जो उपलब्ध करा दिया जाएगा, यहाँ पर बताया जा रहा है। तो मेन जो इसमें है कि देखिए दोस्तों, एग्जाम जा अगर आपको यहाँ पर अभी तो एडमिट कार्ड नहीं आया, लेकिन एग्जाम ये याद रखिएगा 19 और 20 दिसंबर को आपको एग्जाम होना है दो पालियों में, ठीक है। आप कौन सा सेंटर भरे थे, ये, ये कौन सा आपका जो है यहाँ पर जनपद नज़दीक है उसके हिसाब से आप एग्जाम देंगे, और जैसा आपका एडमिट कार्ड में जहाँ आपका सेंटर दिया रहेगा वहाँ एग्जाम देंगे। मेरे हिसाब से जो है 19 को अगर आपका एग्जाम है, ठीक है, तो पहले ही पहुँच जाइएगा, क्योंकि जानते हैं जितना हड़बड़ी में रहेंगे उतना क्वेश्चन गलत होता है, चाहे जल्दीबाजी में रहेंगे, तो पहले से ही पहुंच जाइए, हर चीज़ तैयार रखिएगा, सैनिटाइजर, मास्क, ये सब चीज़ लेके पहुंच जाइएगा, ठीक है। 19 और 20 तारीख को आपका एग्जाम है, सुबह है, जैसा भी आपका एडमिट कार्ड में लिखा होगा उसके हिसाब से आप पहुंच जाइएगा। एक आईडी ले लीजिएगा और आपका मास्क, सैनिटाइजर, खुद का पानी का बॉटल एक लीजिएगा, ट्रांसपेरेंट, आगे पीछे मतलब दिखे ये नहीं कि वो वाला, तो वो, वो भी चलता है, लेकिन वो चेक करेंगे थोड़ा सा, ठीक है।
सब चीज़ खुद से तैयार रखिएगा और सर्दी का दिन है, कुछ मोटा पहन भी लीजिएगा, ठीक है। आशा करते हैं वीडियो पसंद आओगा। दोस्तों यूपीएसआई के लिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, तो देखिए इस एग्जाम के बाद यूपीएसआई की ही जो है बात होगी। और इसके बाद आप जानते हैं कि जो बोर्ड है, बोर्ड के पास और कोई वैकेंसी नहीं है जिसको कंप्लीट इसे कराना है। यूपीएसआई ही बहुत दिन से चल रहा है, तो यूपीएसआई आएगा। फिर उसके बाद जो है एएसआई का भी आपका जो आता है, एएसआई का जो आता है वो भी आपका आएगा, ठीक है। तो ये सभी आपके आने वाले हैं, तो यूपीएसआई वाले भी तैयार रहे, इसका एग्जाम हो रहा है, यानी भर्ती बोर्ड अपना कार्य कर रहा है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, सोचा आप सभी लोग बता दें, बहुत बड़ी अपडेट थी। यूपी पुलिस जेल वार्डन घुड़सवार फायरमैन का जो एग्जाम है वो 19 और 20 दिसंबर को होने वाला है 2020 को, ठीक है। दो पालियों में मैंने जनपद का नाम बता दिया, एडमिट कार्ड डाउनलोड कुछ दिन बाद होने लगेंगे। आशा करते हैं दोस्तों हमारा प्रयास, हमारा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। आपका लाइक शेयर और अच्छे अच्छे कमेंट ही हमें मोटिवेट करता है कि वीडियो बनाने के लिए। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।